हलो आज की वीडियो में आप लोगों के लिए काफी कमाल के और इंट्रेस्टिंग टेक न्यूज जो है वह लेकर आया हूं क्योंकि इस हफ्ते दो हैं बहुत ही अच्छे प्रोड़क्ट जो है लाउंच होने वाले हैं या हो चुके दिनके बारे में आपको जानना जरूरी है उसके साथ साथ बहुत ही अच्छे अच्छे टेक न्यूज जो है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं तो बिना किसी टाइम वे इसकी वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं और अगर आप हमारे इस चैनल की इस वीडियो को पहली बार देख रहे है तो गाइस प्ल जल्दी हमें देखने को मिल जाएगा और इसकी ट्रेनिंग चल रही है क्योंकि Amazon की तरफ से ऐसा बताया गया था कि जो उनके डवलपर्स हैं उनको ये अपडेट पास कर दिया गया है तो वो जो है Amazon Alexa को train कर रहा है और उनके लिए special seminar भी रखा गया है जो 24 जुलाई को होने बहुत ही जल्दी Amazon अपने Alexa प्रोड़क्ट में Hindi language को लाने वाला है तो आप आराम से आप Hindi में अपने Alexa प्रोड़क्ट से बात कर सकते हैं अगली न्यूस हमें Xiaomi की तरफ से मिल जाती है तो Xiaomi अपने एक next प्रोड़क्ट को इंडिया में लांच करने वाला है और इस प्रोड़ अब शाओमी की तरफ से बाहर नहीं आया है लेकिन इसको जो है आप 18 जुलाई से क्राउट फंडिंग के दुरू खरीच सकते हैं और ये बारा बज़े से जो है ऑनलाइन हो जायागा यानि कि आप बारा बज़े 18 जुलाई को पर्चेस कर सकते हैं इसके अगर इस थोड़ी और उस चिपसेट का नाम होने वाला है Snapdragon 855 Plus यानि कि अभी के टाइम पे जो 855 है उसका एक advanced version होने वाला है और उसकी खासे दिये है कि उसमें आपको सबकुछ overclock मिलेगा यानि कि अभी के टाइम पे जो Snapdragon 855 है उसमें आपको 2.8 GHz का clock speed मिल रहा था लेकिन अब जो 855 Plus होगा उसमें आपको 2.9 GHz का clock speed मिलेगा और ये जो 855 Plus होगा वो 5G network के लिए सबसे जाधा अच्छा होने वाला है उसके साथ एक और update जो है Qualcomm की तरफ से निकल के भारा आया था वो ये की Asus का ROG Phone 2 जो होने वाला है वो सबसे पहला phone होने वाला है जिसमें आपको 855 Plus का chipset देखने को मिल जाएगा Redmi K20 और Redmi K20 Pro जो है आज लॉंच होने वाला है या फिर लॉंच हो चुका होगा जब तक मैं ये वीडियो डालूँगा तो गाइस उसको जो है आप खरी सकते हैं लेकिन आज के टाइम पे जो है उसको सिर्फ वो ही खरी सकता है जो alpha registration करा चुका है यानि कि जो हाइप वाला फोन था अब देखते हैं कि लोगों के किस तरीके से हमें response मिलते है और सेल जो है इसकी किस तरीके से जाती है अगली न्यूस हमें Xiaomi Mi A3 की तरफ से मिलती है तो गाइस इस फोन की जो images है वो पूरी तरीके से लीक हो चुकी है यानि कि box box पूरा फोन जो है वो ल आलेंड में रिलीज होने वाला है काफी जल्दी है इंडिया में भी आ जाएगा क्योंकि यह जो सीडी इंडिया में काफी ज्यादा पॉपुलर रही है MI A2 उतना ज्यादा पॉपुलर नहीं रहा है अस कंपेर टो MI A1 लेकिन MI A3 की स्पेसिफिकेशन जो है वो काफी ज्यादा अच्छी सुनी गई है क्योंकि यह जो फोन है वो सबसे जादा हाइलाइट हो रहा है उसके कैमरे के कारण 48 MP का कैमरा मिलेगा और कुछ जो सोनी के सेंसर है वो थोड़े अपग्रेड़ेट वाली सेंसर आपको इसमें देखने को मिलेंगे उसके साथ साथ इसमें आपको स्नैपडरेगन का 665 वाला चिपसेट मिलेगा यानि की 730 से कम वाला है अगर इसका प्राइस 15,000 रुपे रहा तो बहुत जाथ है इसको कॉंपेटिशन मिलने वाला है तो रियल मी एक्स जो है इसी प्राइस में आ रहा है और रेडमी का के 20 व सकते हैं और इसकी स्पेसिफिकेशन इसका प्राइस जो है वो काफी कमाल का हमें मिला है और इसका रिस्पॉंस भी जो है लोगों की तरफ से अच्छा मिला है कि मैंने इसके रिव्यूस वगरे देखे है तो इसका जो बहुती बढ़िया प्रीम डेवाइस जो है आपको कम आपको मिल रहा है लागे इसका सबसे जो लोवेस्ट वर्जन होने वाला है वो 17,000 रुपे होने वाला है जिसमें वो आपको 4GB की रैम और 128GB का इंटरनल स्टोरेज देगा फुल स्क्रीन वाला डिस्प्ले है और जो कैमरा है वो पॉपव कैमरा है उसके साथ इसका जो हाई है वो 20,000 रुपे तक का जाएगा जिसमें आपको 6GB की रैम और 128GB वाला इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा तो आप यह फोन जो है काफी कमाल का है इसको आप 24 जोलाई से जो है खरी सकते हैं अगली न्यूस बताने से पहले मुझे आप लोगों को एक अपडेट देना सकते हैं और easily कुछ simple steps के साथ जो है आप participate कर सकते हैं जिसमें आप एक wireless earphone एक wireless headphone जीच सकते हैं तो वाई शाओमी अपने एक और नए प्रोड़क को इंडिया में लांच कर चुका है और उस प्रोड़क का नाम है MI Superbase यह एक wireless headphone है जो Bluetooth 5.0 को support करता है उसके साथ इसके जो features है काफी जादा कमाल के जिसको शाओमी बिल्कुल खतरनाक तरीके से हाइलाइट करके बता रहा है वो यह कि अगर आप इस headphone को दो गंटे तक चार्ज करते हो तो आपको कम से कम 20 घंटे तक का बैटरी बैक अप दे देगा यह 20 घंटे अन पेपर है अगर यह 20 घंटे नहीं भी चाइना में अलरेडी रिलीज हो चुका है इंडिया में यह लोग अभी रिलीज कर रहा है तो मैंने इसके चाइना वाले रिव्यूज अगर देखे हैं तो रिव्यूज के साफ से यह काफी अच्छा साउंड करता है बेस अगरे भी आपको इसमें मिल जाएंगे तो गाइस अगर आप इस वाले हेड़फोन को खरीजना चाते हैं तो इसकी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप वहां से आके इस प्रोड़क्ट को देख सकते हैं और अगर आपका मन है खरीदने का तो आप इसको खरीद भी सकते हैं अगली न्यूज हमें इस तरीके के जाए कि जैसे आप उसको पास करेंगे तो आपको फेशल रिकॉर्नाइजेशन कर दिया जाएगा अपने आप ही और आप जो है उस गेट को आराम से बिना किसी हैजल वेजल के पास कर पाएंगे यानि कि आपको कोई भी वहां पर आधार कार्ट पेंड कार्ड में भी जो है यह देखने को मिल जाएगा तो गाइस यह थी कुछ इंट्रेस्टिंग टेक न्यूज जो काफी जादा कमाल की थी क्यूंकि इस हफते हमें बहुत ही बढ़िया बढ़िया से लाउंचिस देखने को मिले तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताईए कि आपका सब से फेवरेट लाउंच कौन सा था और इस वीडियो में आपको सबसे अच्छी टेक न्यूज कौन सी लगी तो गैस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही है I hope आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीस इस वीडियो पर एक लाइक ज़रू झाल